ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे हैं आप सब? दोस्तों सबसे पहले तो video को Like और Share कर दीजिए, और जो नए मित्र video देख रहे हैं प्लीज चैनल को Subscribe अवश्य करना और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना। दोस्तों आपको याद होगा आज से ठीक ग्यारह महीने पहले नवंबर 2022 में हमने हमारे चैनल पर Sahebs Who Never Left इस डॉक्यूमेंट्री Film का Review किया था, और निसंदेह बिना किसी संदेह के वो मेरे जीवन का अब तक का सबसे बढ़िया एक्सपीरियंस था। मैं वो अनुभव शब्दों में नहीं बता सकता कि पूरी डॉक्यूमेंट्री को देखते समय कैसे शरीर पर रोंगटे खड़े हो रहे थे। एक तरफ तो हृदय में पीड़ा भी हो रही थी कि हमारी सभ्यता के साथ में, हमारे देश के साथ में क्या-क्या नहीं हुआ, कैसे कैसे षड्यंत्र किए गए, पर साथ में ही उन बातों को तथ्यों के साथ में, फैक्ट्स के साथ में आज की जनरेशन के सामने जितनी बढ़िया तरीके से उस डॉक्यूमेंट्री में सामने रखा गया था, वो देखकर उतना ही गर्व भी हो रहा था। और ये केवल उसमें जो जानकारी दी गई है, जो रिसर्च हमने इतना गहन अध्ययन देखने को मिलता है, केवल उस कारण से मैं ये बात नहीं कह रहा। टेक्निकली भी अगर आप देखेंगे वो डॉक्यूमेंट्री इतनी एक्सट्रीमली वेल मेड है, तो आप किसी भी वर्ल्ड क्लास बिल्कुल मास्टरपीस बढ़िया से बढ़िया Documentary Film को आप उठा करके लेके आइए, उसके सामने भी अगर आप Sahebs को देखेंगे तो वो उससे ज़्यादा ही बढ़िया आपको लगेगी टेक्निकली भी। और बाकी रिसर्च की बात करें, उसमें जो जानकारी का एक नॉलेज का ज्ञान का जो भंडार आपको उसमें मिलेगा, वो भी फैक्ट्स के साथ, तथ्यों के साथ में नाम लेकर जो बातें उन्होंने वहाँ पर दिखाई है ना, सच में बहुत बहुत ज़्यादा साहस इसके लिए चाहिए। Prachyam की टीम का सबसे पहले तो मैं हृदय से धन्यवाद करता हूँ इस डॉक्यूमेंट्री के लिए। तो पहला पार्ट तो ग्यारह महीने पहले आया था और तब से ही मैं इसके सेकंड पार्ट का वेट कर रहा था, और अभी दो दिन पहले ही Prachyam डॉट कॉम इस प्लेटफॉर्म पर इसके सेकंड पार्ट को, Sahebs 2 को Release किया गया है। उसकी शुरुआत की जो तेरह मिनट है वो यूट्यूब पर उन्होंने एक प्रोमो के रूप में Release किया है तेरह मिनट के पार्ट को, और बाकी जो पूरी डॉक्यूमेंट्री है पैंतालीस मिनट से भी बड़ी डॉक्यूमेंट्री है, वो आप Prachyam डॉट कॉम पर बिल्कुल फ्री में वहाँ पर देख सकते हैं। अब यूट्यूब पर पूरी डॉक्यूमेंट्री ना डालने का कारण आप समझ ही सकते हैं कि किस प्रकार से थोड़ा भी आप, आप राष्ट्रवादी विचारधारा अगर आपकी होती है तो यूट्यूब का जो पूरा इनका है एल्गोरिदम कुछ कहिए या जो भी है, उस चैनल को शैडो बैन कर दिया जाता है, उसका कंटेंट, उसके वीडियोस वायरल नहीं होते, व्यूज़ नहीं आते हैं। ये लगातार आपने देखा ही होगा कई सारे अलग अलग चैनल्स के साथ में। तो इस कारण से Prachyam डॉट कॉम ये एक नया प्लेटफॉर्म क्रिएट किया गया है जिस पर आप बिल्कुल फ्री में ये डॉक्यूमेंट्री वहाँ देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, पहले पार्ट में जो पिछले एक हज़ार वर्षों का इतिहास, उसके लिए किस प्रकार से सिस्टमेटिक वे में जो एक आइडियोलॉजिकल सबवर्जन, यूरी बेज़मेनोव की जो एक डॉक्यूमेंट्री है, जिसके माध्यम से जो केजीबी के अधिकारी थे पहले, बाद में उन्होंने अमेरिका में शरण ली और बाद में बताया कि किस प्रकार से ये जो वामपंथी कम्युनिस्ट या सोवियत के जो कम्युनिस्ट शासन था उनके द्वारा एक देश को गुलाम बनाने के लिए जो प्रोसेस होती है, जो चार स्टेप्स उन्होंने वहाँ पर बताए हैं, कैसे एक राष्ट्र को गुलाम बनाया जाता है मानसिक रूप से, हाँ, बिना युद्ध लड़े ही, उस पूरी प्रोसेस को उन्होंने वहाँ पर बहुत सुंदरता से पहले पार्ट में एक्सप्लेन किया था। अब इस सेकंड पार्ट में विशेषतः भारत के तीसरे कॉलोनाइजेशन के बारे में बताया गया है। अब आप कहेंगे तीसरा कॉलोनाइजेशन, तीसरी बार हम गुलाम कब बने? मतलब ठीक है, हम जानते हैं कि इस्लामिक आक्रांताओं का आक्रमण, उसके बाद में ईसाई आक्रांताओं का आक्रमण, उनके द्वारा यहाँ पर किस प्रकार से अत्याचार, आक्रमण आदि हुए। पर तीसरा कॉलोनाइजेशन, तीसरी गुलाम, ये ये कब हुआ आप सोच रहे होंगे। तो ये स्वतंत्रता के बाद में हुआ, मार्क्सवादियों के द्वारा, वामपंथियों के द्वारा किस प्रकार से हमारे ही अंदर जो एक आत्मग्लानि की भावना भरी गई, अपने ही भारतीय होने पर, अपनी संस्कृति पर जो एक आत्मग्लानि की भावना हमारे अंदर भरी गई, वो एक तीसरे कॉलोनाइजेशन के रूप में उसका यहाँ उसे यहाँ पर प्रस्तुत किया है। और बहुत सुंदरता से उन्होंने इतने सारे फैक्ट्स इस Sahebs 2 में बताए कि आप उसकी कल्पना नहीं कर सकते। आप इसकी केवल एक पूरी डॉक्यूमेंट्री से केवल एक मिनट का पार्ट भी अगर आप लेंगे ना, किसी भी जगह पर आप रुक जाइए और उसके वहाँ से एक मिनट आप देख लीजिए, उस एक मिनट में आपको इतनी सारी बातें आपके सामने लगातार आती जाएंगी कि आप कल्पना नहीं कर सकते। और इसकी शुरुआत फिर सेकंड पार्ट की मैं बात कर रहा हूँ, Sahebs 2 की, तो यहाँ पर स्वतंत्रता, उसके बाद में पार्टीशन, पार्टीशन के बाद में जो एक तथाकथित सूडो सेक्युलरिज्म हमारे ऊपर थोपा गया। एक तरफ तो हिंदू कोड बिल लागू किया गया, दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मुस्लिम personal लॉ बोर्ड की स्थापना करके संविधान के सामने एक पैरेलल दूसरी व्यवस्था खड़ी की गई। माइनॉरिटी अपीजमेंट के नाम पर क्या क्या नहीं हुआ। मंदिरों को सरकार ने अपने कंट्रोल में रखा, वहाँ से सैकड़ों करोड़ रुपए का टैक्स सरकार आज भी लेती है हर वर्ष। और दूसरी तरफ दूसरे जो religious प्लेसेस है, हाँ, उनको किस प्रकार से सरकारी नियंत्रण से मुक्त रखा, और बाकी जो माइनॉरिटी अपीजमेंट की स्कीम्स आदि चलती है, योजनाएं चलती है, वो सारी बातें तो अलग हैं। इसके साथ में ही शिक्षा व्यवस्था, पहले शिक्षा मंत्री उनकी उनके बारे में बहुत सारी बातें आपको पता चलेंगी। और उसके बाद भी शिक्षा के क्षेत्र में किस प्रकार से उसके माध्यम से इस तीसरे कॉलोनाइजेशन के बीज कैसे बोए गए, सोवियत के इशारों पर किस प्रकार से भारत को सोवियत के जो कम्युनिस्ट शासन है वो कैसे भारत को एक प्रकार से डिक्टेट करने का प्रयास कर रहे थे। बहुत सारी बातें तथ्यों के साथ में भारत के कौन से कौन से नेता इस षड्यंत्र में सोवियत के साथ में सम्मिलित थे, उनके नाम भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। मित्रों, आर्काइव के सार्वजनिक होने के बाद में कांग्रेस और केजीबी इनके जो कनेक्शंस थे उसको लेकर जो जानकारी सामने आई वो भी यहाँ पर उन्होंने बताई है। केजीबी के किस अधिकारी ने ये कहा था कि वो एक ऐसा समय था सत्तर का दशक कि ऐसा लग रहा था जैसे भारत बिकने के लिए तैयार है। ये ये बातें जो फैक्ट्स हैं केजीबी के अधिकारियों ने जो कही हुई तथ्य जो है वो सारी बातें यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। फंडिंग केजीबी के द्वारा भारत में किन किन नेताओं को कैसे कैसे हुई, सोवियत के इशारों पर इंदिरा गांधी सरकार के द्वारा किस प्रकार से भारत की जो शिक्षा व्यवस्था है उसे कम्युनिस्टों के, मार्क्सवादियों के, वामपंथियों के हाथ में कैसे सौंप दिया गया और उसके माध्यम से हमारी ही आने वाली जो जनरेशन से उनके मन में अपने ही देश, अपने ही कल्चर, अपनी ही सभ्यता के प्रति, संस्कृति के प्रति कैसे वो आत्मग्लानि की भावना के बीज बोए गए कि हम कभी वो आत्मसम्मान के साथ में अपने पैरों पर खड़े ही ना हो पाए। हम हमेशा वेस्ट का हमें कुछ ना कुछ वैलिडेशन चाहिए किसी भी बात को। आज भी आप देख लीजिए वो मानसिकता कि मतलब आप यहाँ पर कितना भी कोई भी भारतीय बोल दे रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी के एजेंडा के बारे में, वोकिज्म के बारे में, उसको वो उतना फिर ठीक है यार, उसको कोई सीरियसली नहीं लेगा। पर उसी की जगह पर आप किसी वेस्टर्न कंजर्वेटिव स्पीकर का कोई ऐसा चेहरा लगाकर उसकी बात अगर आप सामने रख दोगे तब उसको तुरंत हाँ हाँ भाई हाँ ये बोल रहा है वो व्यक्ति तो ये सच में ही होगा। तो ये जो आत्मग्लानि की भावना हमारे अंदर है, और ये तो मैंने केवल एक छोटा सा पार्ट इस डॉक्यूमेंट्री का आपको बताया है, सेकंड पार्ट का। इस पूरी डॉक्यूमेंट्री में आपको ऐसी ऐसी जानकारी सामने मिलेंगी और कुछ बातें इतनी कड़वी भी लगेंगी कई लोगों को, बहुत कड़वी लगेंगी। पर जैसे कि मैंने इसके पहले पार्ट के Review में भी कहा था, दवाई जितनी कड़वी होती है वो उतनी ही ज़्यादा असरदार होती है और ये कड़वी दवाई सबको सबको लेनी ही चाहिए। ये डॉक्यूमेंट्री रूपी जो दवाई है, और केवल एक बार नहीं, इसको बार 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 बार, हर महीने, हर दो महीने, तीन महीने में एक बार तो इसको देखना ही चाहिए, इसके दोनों ही पार्ट्स को, क्योंकि वो आत्मग्लानि की भावना के बीज, वो जड़ें इतनी अंदर तक धसी हुई है ना कि वो इतनी आसानी से नहीं निकलने वाली। उनको निकालने के लिए बार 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 इस प्रकार की औषधि लेने की आवश्यकता है और वो औषधि है हाँ Sahebs. ये इसके जो दोनों पार्ट्स हैं, बहुत सारी बातें आपको इसके माध्यम से पता चलेंगी। जेएनयू की स्थापना भी और वो क्यों हुई, कैसे हुई, वहाँ के जो फैकल्टी मेंबर्स हैं वहाँ पर कैसे कम्युनिस्टों को ही कैसे आ, लिया जाता है, अपॉइंट किया जाता है, उसके पीछे क्या इतिहास है, उसके बाद में भी अभी तक, आज अभी तक के वर्तमान समय तक के भी बहुत सारी बातें, फैक्ट्स आपको इसके माध्यम से पता चलेंगे। और कई बातें ऐसी है उनको देखकर आपको लगेगा कि यार ये तो किसी Film की कहानी में भी इतने सारे ट्विस्ट और टर्न्स नहीं होते, ऐसे ऐसे षड्यंत्र, ऐसे ऐसी साजिशें हमारे कल्चरल जेनोसाइड के लिए हुई है, हिंदू सभ्यता के कल्चरल जेनोसाइड के लिए हुई है, और वो आज भी, आज भी लगातार वो षड्यंत्र होते हुए हम देख रहे हैं। और परि-, परिस्थिति में ऐसा कोई बदलाव ज़्यादा हमें देखने को नहीं मिलता, क्योंकि भले ही नौ वर्षों से एक राष्ट्रवादी सरकार देश में है, पर आप अगर देखेंगे तो अभी भी युवाओं का, युवा वर्ग का एक बहुत बड़ा वर्ग ऐसा है जो वही कॉलोनाइज्ड माइंडसेट का ही है, वो आत्मग्लानि की भावना जो है वो बहुत अंदर तक आज भी हमें देखने को मिलती है बहुत बड़े वर्ग में। भले ही बाहर से हमें दिखता है कि हाँ भाई एक राष्ट्रवाद की लहर देश में है, पर अभी भी Film इंडस्ट्री के माध्यम से जो ये Sahebs है ना, वो Sahebs आजकल कई सारे बड़े बड़े एक्टर, बादशाह वगैरह बन करके बैठे हैं इंडस्ट्री में, जो इन युवा मनों को, उन मासूम मनों को एक प्रकार से अपने गुलाम बना करके रखा है बहुत सारे युवाओं को इन डिक्टेटर्स ने, Film इंडस्ट्री के जो सो कॉल्ड स्टार्स और सेलिब्रिटीज़ बन करके बैठे हैं। ये आजकल के Sahebs में इनको कहूँगा जो बच्चों को मानसिक गुलाम बनाकर अपना प्रोपेगेंडा स्प्रेड कर रहे हैं, और वो सबसे ज़्यादा प्रभावी है। आर्ट एंड लिटरेचर का जो क्षेत्र है वो सबसे ज़्यादा प्रभावी तरीके से काम करता है, और उसका भी, उसके भी बारे में बहुत सारी बातें यहाँ पर इस डॉक्यूमेंट्री में बताई है कि ये जो आइडियोलॉजिकल आइडियोलॉजिकल सबवर्जन है या कल्चरल जेनोसाइड के लिए Film इंडस्ट्री का, पेंटिंग्स का, लिटरेचर का, इनका कैसे उपयोग किया गया। बिल्कुल पेंटिंग्स का भी, लिटरेचर, साहित्य सम्मेलन वगैरह जो होते हैं या Film इंडस्ट्री के माध्यम से भी ये कैसे सिस्टमेटिक वे में हमारे अंदर अपने ही देश और कल्चर के प्रति जो आत्मग्लानि की भावना भरेगी कि भाई भारत मतलब यहाँ ये तो बस जातिवाद के अलावा तो यहाँ कोई है ही नहीं, इतनी घटिया परंपराएं हैं जिनका कोई भारत की सभ्यता के साथ में कनेक्शन भी ना हो, पर वो भी बातें हमारे मन में कैसे अंदर तक धंसाने का प्रयास किया गया फिल्मों के माध्यम से, और आज भी हो रहा है। और दुख की बात यह है कि अपने आप को तथाकथित रूप से नेशनलिस्ट एक्टर बनाकर प्रेजेंट करने वाले लोग भी इस, इस, इसमें सम्मिलित है, जाने या अनजाने में मैं नहीं जानता, पर उनके माध्यम से भी वैसा कंटेंट हम देखते हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्री बहुत ज़्यादा आवश्यक है। मैं आप सभी मित्रों को स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ कि इसको किसी भी कीमत पर आप मिस मत करना, किसी भी कीमत पर। वैसे कीमत तो लगेगी नहीं, बस कुछ समय आपके 40-45 मिनट Prachyam डॉट कॉम पर ये पूरी डॉक्यूमेंट्री आप देख सकते हैं, और किसी भी कीमत पर, किसी भी परिस्थिति में आप इसको मिस मत करना, और अपने सभी मित्रों को पूरे परिवार के साथ में बैठकर इसको आप देखना। तो आपका अनुभव, एक्सपीरियंस आप मुझे नीचे कमेंट में अवश्य बताना, और कौन सा पार्ट, कौन सी ऐसी जानकारी थी जिसने आपको सबसे ज़्यादा शॉक किया, अचंभित किया, चौंका दिया, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। कि हाँ, रेटिंग की बात को तो भाई इसके लिए रेटिंग की कोई आवश्यकता नहीं है, बिना किसी संदेह कि ये 10 आउट ऑफ 10 स्टार्स ही डिजर्व करती है, उससे कम 0.1 भी कम हम इसमें यहाँ पर नहीं कर सकते। हाँ, आप सभी मित्रों का जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।